कुछ लोग आके आपको ज्ञान देंगे कि भैया ये वीडियो मोदी जी के शेयर कर दीजिएगा ताकि मोदी जी को पता चल जाए। रे पगला, मोदी जी को तो सब पता है, मोदी जी को नहीं पता है। ये वीडियो कम से कम आप लोग उस व्यक्ति को शेयर करिए जो आटा के नाम पर गया था वोट गिराने, अब उसके डाटा से उसके आटा की वसूली होगी। नमस्कार दोस्तों, जैसे ही टेलीकॉम कंपनी ने रिचार्ज के दाम बढ़ाए तो पूरे देश में इस बात पर बहस छिड़ गई। जिओ ने, एयरटेल ने और वीआई ने, वीआई मतलब वोडा और आइडिया जो अब कंबाइंड है, इन्होंने अपना चार्ज जो है बढ़ा दिया रिचार्ज वाला प्लान, तो पूरे देश में बहस छिड़ा। तरह तरह की बातें आने लगी कि भाई अब एक आम आदमी कैसे रिचार्ज करवाएगा, जबकि अब बिना इंटरनेट के कोई भी व्यक्ति दूर नहीं रह सकता है। यही जिओ पहले डेढ़ दो साल तक हमें फ्री देता है और लत लगा देता है और अब कहता है कि भैया हम अब तो रेट बढ़ाएंगे। तो चलिए आज जानते हैं कि क्या एयरटेल और जिओ कितना जिम्मेदार है और सरकार इसके पीछे कितनी जिम्मेदार है। कहेंगे ये सरकार के की दोष है, तो एयरटेल बढ़ाया है, जिओ बढ़ाया है। तो वो पगला सबके कहेंगे कि वीडियो में रुकल रहना, तुम्हें पता चल जाएगा कि कौन कितना जिम्मेदार है। दोस्तों, कोई भी प्राइवेट चीजें, प्राइवेट कंपनी या प्राइवेट स्कूल कोई भी हो, प्राइवेट स्कूल ले लीजिए, प्राइवेट बस ले लीजिए, किसी भी क्षेत्र को ले लीजिए, किसी भी सेक्टर को ले लीजिए, वो अपने मन से प्राइस रख देते हैं। अगर मैं पढ़ाता हूं, मेरा कभी मन होता है कि दो सौ रुपया फीस होना चाहिए तो दो सौ रुपया फीस होगा। हमारे एप्लीकेशन पर, मैथ मस्ती एप्लीकेशन पर पढ़ने जाएंगे, हमारा मन होगा कि भाई तीन सौ रुपया फीस होना चाहिए तो तीन सौ रुपया फीस होगा। इसमें सरकार हमको नहीं कहता है कि तुम कितना फीस रखोगे, नहीं रखोगे। लेकिन अब आइए, एक सरकारी कंपनी भी थी हमारे पास जो बीएसएनएल। अब बीएसएनएल की स्थिति खराब करके और इन सबको प्रमोट कर करके कैसे आज इस स्थिति में पहुंचा दिया गया है कि अब आपको लगता है कि भाई रिचार्ज करवाना बहुत महंगा है। तब पूरी कहानी को जानते हैं। सबसे पहली बात यह कि यह प्लान है, जैसे वीआई का जो है डेली डेटा वाले प्रीपेड प्लान जो दो सौ उनहत्तर रुपया अट्ठाईस दिन, अब दो सौ निन्यानवे रुपया हो गया, जो एक जीबी प्रतिदिन अनलिमिटेड कॉलिंग और सौ एसएमएस कर सकते थे। दो सौ निन्यानवे वाला जो अट्ठाईस दिन, अब वो तीन सौ उनचास हो गया। तो इसी तरीके से सबका है। एक सौ पचपन का रिचार्ज जो जिओ में था वो एक सौ नवासी हो गया। अब कहता है कि अट्ठाईस दिन की वैलिडिटी होती थी। उसी तरीके से लास्ट यहां देखिए उनतीस सौ निन्यानवे वाला पैंतीस सौ निन्यानवे हो गया। अब यहां पर तीन सौ पैंसठ दिन की जिसमें वैलिडिटी थी। तो ये तो आपने देखा कैसे उनतीस सौ निन्यानवे का हो गया अब पैंतीस सौ का रिचार्ज, और तीन सौ निन्यानवे वाला यहां पर आप देखेंगे।
चार सौ उनचास हो जाता है, चार सौ उनासी वाला पांच सौ उनासी हो जाता है। तो इस तरीके से बढ़ते चला गया दोस्तों सारे प्राइस। ये सब बात आप जान चुके होंगे, हम इस पर फालतू के बकवास नहीं करेंगे। यह है अपना बीएसएनएल बेचारा। बीएसएनएल की स्थिति आज भी देख लीजिए, तीन सौ सैतालीस, ये पांच सौ निन्यानवे। तो ये बीएसएनएल का प्राइस आज भी जो इसके पुराने प्राइस थे जिओ वोडा आइडिया के, उसके ही आसपास है, और फिर भी बीएसएनएल बर्बाद और इसके सारे यूजर खत्म हुए। तो इसके पीछे की जो रणनीति थी वो रणनीति क्या है, उसको जानने से पहले हम ये जानेंगे कि जो मार्केट शेयर का जो प्रतिशत है कि किसके पास कितने प्रतिशत कस्टमर हैं, इस बात को जान लीजिए। रिलायंस जिओ के पास सबसे ज्यादा चालीस दशमलव एक चार प्रतिशत शेयर मार्केट का पूरा मतलब हिस्सा है इतना। और यहां पर आप देखेंगे भारतीय एयरटेल के पास बत्तीस दशमलव नौ सात प्रतिशत यानी लगभग तैंतीस प्रतिशत हिस्सेदारी इसके इस मार्केट में। वोडाफोन आइडिया का सिर्फ है अठारह दशमलव नौ तीन प्रतिशत, और यही बीएसएनएल आ जाते हैं जो हमारी सरकारी कंपनी है, ये आ जाती है सात दशमलव सात आठ प्रतिशत, लगभग समझ लीजिए आठ परसेंट। एमटीएनएल ये भी सरकारी है, ये जीरो दशमलव सत्रह प्रतिशत एमटीएनएल बीएसएनएल से पहले ही आई है। अब आइए दोस्तों रिलायंस कॉम, तो ये मुकेश अंबानी के भाई जो थे अनिल अंबानी, तो उसको तो बर्बाद कर दिया, बातें खत्म है। तो इनका शेयर आपने देख लिया। अब इस बात को समझिए कि जिओ सबसे ऊपर और दूसरे नंबर पर एयरटेल आया, तीसरे पर है वोडा आइडिया। इसके पीछे भी बहुत बड़ा रीजन है कि कैसे एक बीएसएनएल सरकारी कंपनी बर्बाद होता है। यहां पर एयरटेल, जिओ, वोडा आइडिया और बीएसएनएल। सबसे पहले आने वाली कंपनी बीएसएनएल, क्या पहले से ही ये नुकसान में चल रही थी या एकाएक कभी नुकसान हुआ और कैसे बर्बाद हुआ, इस बात को संक्षिप्त में हम जान लेते हैं। दोस्तों इनके पास जो कर्मचारी हैं एक दशमलव सत्तर लाख, मतलब कि लगभग पौने दो लाख कर्मचारी है जिसको वेतन देती है बीएसएनएल कंपनी। कई बार मुद्दा भी उठा कि इनके वेतन टाइम से नहीं मिल पाते हैं, और कई बार यह भी मुद्दा उठा कि बीएसएनएल के कर्मचारी लापरवाह होता है, काम करवे नहीं करता है। इन चक्करों में बीएसएनएल तो पूरी तरह से बर्बाद हुआ ही, साथ ही साथ इस कंपनी सबका उत्थान हुआ, क्योंकि कस्टमर इधर से सब कनेक्ट हुआ इधर। अब इसको जानेंगे, इन दोनों सरकार ने मिलकर बर्बाद किया है। कांग्रेस के टाइम से ही बर्बाद होना शुरू हुआ था और भाजपा की सरकार में भी लगातार बर्बादी की तरफ बीएसएनएल गया। मैं आपको बता दूं, एक बार मैं खुद यूजर रहा हूं बीएसएनएल का। आज से लगभग छह साल पहले, यानी लगभग दो हज़ार अठारह में मैं जब पढ़ाता था यूट्यूब पर, तो मुझे ना स्पीड थोड़ा ज्यादा चाहिए था नेट का। तो उस समय क्या था, मैं जिस लोकल शहर में रहता था हाजीपुर में, तो एक प्राइवेट कंपनी भी इंटरनेट प्रोवाइड करवाती थी। तो वो कहती थी कि हम 20 एमबीपीएस का स्पीड देंगे, जबकि वह देती थी 10, 12, यही स्पीड रहता था।
तो जब हम लाइव आके पढ़ाते थे बच्चों को तो बफरिंग होने लगता था। तो हमें पता चला कि भाई बीएसएनएल पुरानी कंपनी है, उसका जो है स्पीड इंटरनेट का ज्यादा काम करेगा। हमने कनेक्शन लिया बीएसएनएल का। अब क्या है कि प्राइवेट कंपनी का कनेक्शन लेने के लिए खाली फोन कर दीजिए तो हो जाता है, एक आईडी प्रूफ लेकर काम हो जाएगा। बीएसएनएल में पहले जाकर एक आवेदन देना होता है, आवेदन दिया, उसके बाद जांच होता है कि भाई आप कहां रह रहे हैं, किराए के मकान में रह रहे हैं, अकेले रह रहे हैं, कैसे रह रहे हैं कि अपना मकान है। किराए के मकान में है तो उसके साथ भी एक एग्रीमेंट बनवाता है, एक पेपर बनवाता है। इन तमाम चीज होने के बाद बीएसएनएल ने हमारे घर में लगा दिया, लगा दिया, लेकिन उसकी स्पीड चार से पांच एमबीपीएस स्पीड थी, जहां प्राइवेट वाला हमारा दस से ग्यारह का स्पीड दे रहा था। अब चार से पांच एमबीपीएस स्पीड में हम और परेशान हो गए, और बिल प्राइवेट वाला से ज्यादा था उसका। अब उस टाइम लगभग दो हजार रुपए के आसपास महीने का एक लैंडलाइन फोन भी दे दिया अलग से, और इनकमिंग कॉल फ्री रहेगा, कॉल लगाइएगा तो उसका भी बिल बनेगा, और इंटरनेट दे दिया, चार से पांच एमबीपीएस स्पीड था। हम परेशान हुए, हमने उसे कंप्लेन किया, तो कंप्लेन में भी हमें लिखित जाके देना होता था, फोन करने से काम नहीं चलेगा, तो ऑफिस जाना है, लिखित देना है, फिर उस को रिसीव करता था, उसके बाद उसके ऊपर दो दिन बाद कोई वहां टेक्निकल स्टाफ को भेजा जाता था, चेक करता था। चेक करने के बाद कहता था ऐसे होगा वैसे होगा, खराब हो गया, ये होगा वो होगा, ऐसी चलेगा वैसी चलेगा। इसके बाद हम हो गए परेशान। एक महीने के भीतर ही हमने कहा भाई इसको हटा दो, इसको तुम ले जाओ, ये मेरे काम का नहीं है। अब हुआ क्या कि अब कहा कि ऐसे तो नहीं, लैंडलाइन उठा के ले गया, लेकिन कहा कनेक्शन ऐसे नहीं कटेगा, फिर आप एक आवेदन लिखिए। हम फिर आवेदन लिखे, वो आवेदन कार्यालय में रखल रह गया, और दूसरा महीना, पहले महीना दूसरा महीना भी हमको वो बिल भेज दिया, दूसरा महीना बिल भेज दिया। हम फोन करके उसको बताए, जब फोन आया कि भाई आप पेमेंट कीजिए, आप अपना बिल जमा क्यों नहीं कर रहे, तो हमने कहा कि भाई हम तो कनेक्शन कटवा चुके हैं, हम तो एप्लीकेशन दिए, तो कनेक्शन कटा नहीं है। हमने कहा कि भाई काट दो, क्योंकि मैं तो आवेदन दे रखा हूं। फिर यह बात वहां खत्म होती है। तीसरा महीना फिर मुझे मैसेज आता है, अब तीन महीने का बिल जोड़ के मुझे भेज दिया। मैं जाके परेशान हुआ और तब जाके उसका कनेक्शन कटवाया। इतनी लापरवाही बीएसएनएल के अंदर थी। जब ये प्राइवेट कंपनी आई तो बीएसएनएल के सारे यूजर प्राइवेट कंपनी में कन्वर्ट हो गए, और सीधी सी बात है कि जिधर कस्टमर चला जाएगा भाई कंपनी तो प्रॉफिट में वही आएगा। जिओ के पास ऐसा तकनीक था, जिओ ने अपना इन्वेस्ट किया, पहले खूब पैसा लुटाया, फ्री में लोगों को डाटा दिया, आदत लगाया, लोगों को लगा कि फ्री में जिओ जबरदस्त चीज है, जिओ में घुस गए। अब इसके पास कस्टमर ज्यादा, फिर धीरे धीरे पैसा लेने लगा, आज इसको प्राइस बढ़ाया। लेकिन बीएसएनएल को बर्बाद करने के पीछे सरकार की कितनी बड़ी हाथ है, इसको समझिए जरा।
आप जरा देखिए कि बीएसएनएल जब से लॉन्च हुआ, आप यहां पर देखेंगे एक दस दो हजार से इकतीस तीन दो हजार एक तक, यहां पर ये जो ब्लैक में दिख रहा है ना, ये प्रॉफिट है बीएसएनएल का, और जो रेड में दिख रहा है ये लॉस है और ये करोड़ रुपया में है। आप सात सौ सैंतालीस करोड़ रुपए का प्रॉफिट कमाया था बीएसएनएल पहली बार जब ये लॉन्च हो गया था दो हज़ार एक से दो हज़ार दो में। अब देखिए सात नमा तिरसठ, लगभग आठ से नौ गुना प्रॉफिट में गया, सात सौ सैंतालीस करोड़ से छह हजार तीन सौ बारह करोड़ पर पहुंच गया, तिरसठ सौ बारह करोड़ रुपया का प्रॉफिट हुआ बीएसएनएल को। दो हज़ार दो से दो हज़ार तीन में चौदह सौ चौवालीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ। दो हज़ार तीन से दो हज़ार चार में उनसठ सौ छिहत्तर करोड़ का प्रॉफिट हुआ। दो हज़ार चार से दो हज़ार पांच में दस हजार एक सौ तिरासी, दस हजार एक सौ तिरासी करोड़ का प्रॉफिट हुआ। दो हज़ार पांच से दो हज़ार छह में नवासी सौ उनचालीस करोड़ का प्रॉफिट हुआ, पिछले साल की अपेक्षा इस बार थोड़ा कम। दो हज़ार छह से दो हज़ार सात अठहत्तर सौ सात हजार आठ सौ पांच करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। दो हज़ार सात से दो हज़ार आठ में तीन हजार नौ करोड़ का प्रॉफिट हुआ। दो हज़ार आठ से दो हज़ार नौ में पांच सौ पचहत्तर करोड़ का प्रॉफिट हुआ और दो हज़ार नौ से दो हज़ार दस में अठारह सौ तेईस करोड़ का नुकसान हुआ। इसी समय टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला जो आप सुनते थे, कांग्रेस के ऊपर आरोप लगा था, ए राजा जो डीएमके पार्टी के एक थे, जो दूरसंचार मंत्री थे, उनके ऊपर आरोप लगा था घोटाला करने का, गबन करने का। बाद में दो हज़ार सत्रह में उनके साथ सोलह लोगों को बरी कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। दोस्तों उस समय पहली बार बीएसएनएल घट, घाटा में गई थी। इसके बाद आप जानते हैं दो हज़ार दस के बाद दो हज़ार ग्यारह तिरसठ सौ चौरासी करोड़ का नुकसान, दो हजार तिरसठ सौ चौरासी करोड़, दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार बारह अठासी सौ इक्यावन करोड़ और दो हज़ार बारह से तेरह में भी अठहत्तर सौ चौरासी करोड़ और तेरह से चौदह सत्तर सौ पचासी करोड़ का नुकसान हुआ। और चौदह से यहां से लगातार जारी रहा और कभी हमारा बीएसएनएल जो है, जो सरकारी कंपनी थी, हम सब की कंपनी थी, इसको बैकअप नहीं करवाया गया और बर्बाद होते छोड़ दिया गया और लगातार बर्बाद हो गया। बिरासी सौ चौंतीस करोड़, अड़तालीस सौ उनसठ करोड़, सैंतालीस सौ छियासी करोड़, उनासी सौ बिरानवे करोड़, चौदह हजार तीन सौ करोड़, पंद्रह हजार चार सौ निन्यानवे करोड़, चौहत्तर हजार चार सौ इकतालीस करोड़। ये तो हम आपको दिखा रहे हैं दो हज़ार इक्कीस तक का डाटा। ये चौबीस में भी पांच हजार से अधिक, शायद छप्पन सौ कुछ करोड़ का भी नुकसान इस टाइम भी हुआ है। दोस्तों आप जानते हैं इसके पीछे ऐसा नहीं है कि बीएसएनएल सरकार ने इसको बचाने के लिए खर्च नहीं किया है, सरकार ने इस पर खर्च भी किया, लेकिन लूट खसोट योजना के तहत हर किसी ने इसकी मिल बांट की और लूटा। आप यहां पर देखिए, रेविबल पैकेज। तो रिवाइवल पैकेज में क्या हुआ? इसमें यह हुआ कि फर्स्ट पैकेज 23 अक्टूबर 2019 को उनहत्तर हजार करोड़ का दिया, यानी पुनरुद्धार करने के लिए, इसको जिंदा करने के लिए बीएसएनएल को सरकार ने उनहत्तर हजार रुपए, उनहत्तर हजार करोड़ रुपया खर्च कर दिया 2019 में। फिर 2022 में एक लाख चौसठ हजार करोड़ रुपया बीएसएनएल पर खर्च किया गया। इसके बाद सात जु-, सात जून 2023 को नवासी हजार सैंतालीस करोड़, नवासी हजार सैंतालीस करोड़ रुपया खर्च किया गया था बीएसएनएल के पुनरुद्धार के लिए, यानी टोटल तीन लाख बाईस हजार सैंतालीस करोड़ रुपया, तीन लाख बाईस हजार सैंतालीस करोड़ रुपया खर्च किया गया था बीएसएनएल को इसको बचाने के लिए, लेकिन बचा नहीं पाया क्योंकि नियत सही नहीं था। अब सोच के देखिए कि बीएसएनएल पर इतना खर्च करने के बाद भी बीएसएनएल की जो आमदनी होती थी वो दिन प्रतिदिन घटते गई, घटते गई। ये ग्राफ ये 2021 तक का हमने आपको अभी दिखाया, और ये ऐसे ही और आगे भी घटते चला गया। लेकिन फिर इसी जगह प्राइवेट कंपनी क्यों, क्यों प्रॉफिट में चली जाती है और सरकारी कंपनी प्रॉफिट में नहीं जाती है, इस बात को जानने की जरूरत है। दोस्तों, ये तो आपने बीएसएनएल की बर्बादी देखा। अब जान लीजिए कि एक प्राइवेट कंपनी प्रॉफिट में क्यों जाती है और जाने की जरूरत भी क्यों है, और सरकार भी यही चाहती है कि सरकारी कोई भी कंपनियां डूबते रहे ताकि हम उसको प्राइवेट कर दें। लेकिन समस्या इस बात की है कि बीएसएनएल को प्राइवेट करना बड़ी मुश्किल है। ये ट्रेन की तरह है नहीं कि नया रेलवे स्टेशन बेच देना है, नया ट्रेन कोई आएगा तो उसको प्राइवेट कर देना है। अब नौकरी में जो लोग है उसको वेतन तो देना ही पड़ेगा सरकार को, समस्या इस बात की है। लेकिन सरकार की जो मानसा है कि कैसे हमको खत्म करना है सरकारी चीजों को और आगे प्राइवेट वाला को फायदा पहुंचाएंगे तो वहां से मुझे चंदा मिलेगा। कोई भी पार्टी जब चुनाव लड़ती है तो आप देखते हैं उसको चंदा की जरूरत होता है। इलेक्ट्रॉल बॉन्ड पर इतना ज्यादा बवाल हुआ था, आप जानते हैं। आप बताइए, बीएसएनएल कंपनी या रेलवे कोई भी विभाग जो सरकारी है वो किसी पार्टी को चंदा कैसे दे सकती है? लेकिन कोई प्राइवेट कंपनी जरूर चंदा दे सकती है। और आप देखिए कि भारती एयरटेल उसकी सब्सिडरी ने चुनावी बॉन्ड से भाजपा को लगभग 234 करोड़ रुपए का चंदा दिया।
दो सौ चौंतीस करोड़ रुपए का चंदा दिया भाजपा को किसने? एयरटेल ने। अब जब दो सौ चौंतीस करोड़ का चंदा दिया तो क्या भाजपा की ज़िम्मेदारी नहीं बनती है कि भाई तुम फिर इसकी निकासी करो, वसूली करो? तो यह किससे किया जाएगा? आम आदमी से। इस कंपनी ने सिर्फ़ भाजपा को नहीं, कांग्रेस को भी चंदा दिया। अगर इसको दो सौ चौंतीस करोड़ देगा तो कांग्रेस को भी 35 करोड़ ज़रूर देगा, और कांग्रेस भी पीछे नहीं हटेगी चंदा लेने के लिए। 100 करोड़ देगा तो पीछे नहीं हटेगी, अरे 50 करोड़ देगा तो भी पीछे नहीं हटेगी। क्यों? क्योंकि पैसा तो बुरा किसी को नहीं लगता है, और चुनाव में चंदा की ज़रूरत हर किसी को है। तो अब यहाँ पर सरकार के तरफ़ से क्यों इस पर लगाम लगाए जाएँगे और क्यों रोक लगाए जाएँगे? अगर ये रिचार्ज को दो सौ उनचास का दो सौ निन्यानवे कर दे रहा है, दो सौ निन्यानवे का तीन सौ उनचास कर दे रहा है, तीन सौ उनचास वाला तीन सौ उनासी कर दे रहा है, और इसी तरीके से अठारह सौ निन्यानवे वाला को उन्नीस सौ निन्यानवे कर देगा, तो क्या कष्ट है? सरकार को तो कोई कष्ट नहीं है, क्योंकि सरकार ने तो दो सौ चौंतीस करोड़ रुपए पहले चंदा के रूप में ले रखा है, पार्टी ने ले रखा है, तो इनको कोई कष्ट ही नहीं है। अब रही बात कि आप राशन यानी आटा के नाम पर दौड़ दौड़ कर जाते हैं ना, आटा मिल रहा है, आटा मिल रहा है, तोरा लगता है कि फ्री में तोरा आटा मिल रहा है, अभी डाटा से तोहरा आटा निकाला जाएगा, और यही तरीका है। अभी देखते जाओ। अब ये देख लीजिए, ये दिललन टॉप की ही न्यूज़ है, कटिंग है। जिओ कंपनी ने भाजपा को कितना चंदा दिया था? 375 करोड़ रुपए का चंदा दिया। और देखिए जिओ का विकास कैसे हुआ है से। ये जिओ का विकास है बाबू। जिओ सबसे पहले 2019 में सिर्फ़ आठ सौ इक्यानवे करोड़ का इसका जो है ग्रोथ हुआ था, नेट प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट ग्रोथ है आठ सौ इक्यानवे करोड़, अगला बार 990, फिर आ गया 1350 करोड़, फिर हो गया 2331 करोड़ 2000। यहां आप देखिए, अच्छा ये भी अप्रैल से जून तक, फिर जुलाई से सितंबर तक, ये उन्नीस में यहां तक आ गए। अब 2020 के देखिए जनवरी से मार्च तक 2020 में 2331 करोड़, अप्रैल से जून तक 2020 में 2350 करोड़, इसी तरीके से बढ़ते जाइएगा तो 2022 में जनवरी से मार्च तक में 4313 करोड़ का प्रॉफिट कमाया जिओ ने। तो दोस्तों जब तक बीएसएनएल बर्बाद नहीं होता, बीएसएनएल के सारे कस्टमर इधर प्राइवेट कंपनी के साथ नहीं जुड़ता, तब बीएसएनएल कैसे डूबता? और बीएसएनएल को डुबाने के लिए सरकार ने कोई कसर नहीं छोड़ा। और वो जो आपने देखा कि हजारों करोड़ रुपए, लाखों करोड़ रुपए खर्च किए गए उसको बचाने के लिए, उसमें भी बहुत बड़ी धांधली हुई और वो भी लूटपाट का ही हिस्सा था। दोस्तों यहां पर यह तो आपने देख लिया। अब कोई भी कंपनी 375 करोड़ रुपए चंदा देगी तो कमाएगी नहीं, तो जिओ दोषी है। जिओ ने खर्च किया है तब वसूली जिओ नहीं करेगा, जिओ करेगा। लेकिन कुछ लोग आके आपको ज्ञान देंगे कि भैया ये वीडियो मोदी जी के शेयर कर दीजिएगा ताकि मोदी जी को पता चल जाए। रे पगला, मोदी जी को तो सब पता है, मोदी जी को नहीं पता है। ये वीडियो कम से कम आप लोग उस व्यक्ति को शेयर करिए जो आटा के नाम पर गया था वोट गिराने, अब उसके डाटा से उसके आटा की वसूली होगी। काहे कि कोई भी आदमी बिना डाटा के तो नहीं रहेगा। अगर तुझे आटा चाहिए तो कीमत डाटा के चुकाना पड़ेगा। बाकी आप क्या सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं हम अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.